नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई एक योजना जिसका नाम है एक परिवार एक नौकरी, या इसका दूसरा नाम है परिवार कार्ड। आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करिएगा और उनसे सब्सक्राइब करने के लिए कहिएगा, जिससे कि इस तरह की जो सूचना हो हम आपको पहुंचाते रहें। तो देखते हैं परिवार कार्ड क्या है। परिवार कार्ड क्या है? तो परिवार कार्ड उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई एक योजना है। इस योजना के अंतर्गत एक परिवार को एक नौकरी देने का प्रावधान किया गया है। और इसमें देखते हैं दूसरा पॉइंट हमारा है राशन कार्ड से लिंक होगा परिवार कार्ड। इसमें सबसे पहले जो है हमारा आधार कार्ड से, आधार कार्ड से सभी जो डॉक्यूमेंट होंगे, चाहे वो आपकी मार्कशीट हो या अंक पत्र हो, आय हो, जाति हो, निवास हो, ये सब क्या होगा, ये राशन कार्ड से लिंक होगा और आधार कार्ड से भी लिंक होगा। फिर राशन कार्ड जो होगा वो किससे, जो कार्ड होगा परिवार कार्ड बनेगा वो भी लिंक होगा, परिवार कार्ड जो होगा वो भी लिंक होगा। साथ ही साथ जो हमारे परिवार का, हमारे परिवार का राशन कार्ड जो होगा, राशन कार्ड का नंबर ही होगा, राशन कार्ड का जो नंबर होगा वो क्या होगा, तो वही हमारे परिवार कार्ड का नंबर होगा, परिवार कार्ड का नंबर होगा। और इस परिवार कार्ड का क्या-क्या महत्व होगा आगे के पॉइंट में हम जानेंगे। अब हमारे दिमाग में आता है जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनका कैसे होगा। मान लीजिए जिनके पास राशन कार्ड नहीं है तो राशन कार्ड की साइट पे जाकर अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप करा सकते हैं। उसके बाद जब आपके यहाँ लोग सर्वे करने आएंगे, उसकी पूछताछ करने आएंगे, तब उसमें आप अपना नाम क्या करेंगे, इंगित करवा सकते हैं। और साथ ही साथ जिनका राशन कार्ड नहीं बना है तो उस टाइम भी क्या है, लोग आएंगे जब आपका सर्वे करने तो आप ऑनलाइन करा सकते हैं। और चौथा पॉइंट इसमें है कौन-कौन सा प्रमाण पत्र लगेगा। कहने का मतलब एक परिवार एक नौकरी या परिवार कार्ड बनाने के लिए कौन-कौन सा प्रमाण पत्र लगेगा। इसके लिए जो सबसे ज़रूरी प्रमाण पत्र वो क्या है, आय है, आय प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र है, और क्या है, निवास है, निवास प्रमाण पत्र है, और पैन कार्ड है, पैन है, आधार का आधार आपका पहले से बना ही होगा। तो ये सब चीज़ें आपकी क्या है, ज़रूरी हैं इस फॉर्म को भरने के लिए। इसके अलावा जो होगा आपका, आप दसवीं तक पढ़े हैं तो दसवीं का मार्कशीट, बारहवीं तक पढ़े हैं तो बारहवीं की मार्कशीट प्लस अंक प्लस इसके अलावा क्या लगेगा, तो इसके साथ अब मार्कशीट के अलावा इसकी फ़ोटो कॉपी। कहने का मतलब ये जितनी भी है इसकी आप फ़ोटो कॉपी वहाँ जब लोग सर्वे करने आएंगे, आएंगे आपसे पूछने, तो आप क्या करेंगे, इस इन सब का, इन सब चीज़ों का फ़ोटो कॉपी देंगे।
अगला पॉइंट है कि जब मान लीजिए हमारा प-, आ, क्या है, परिवार कार्ड बन गया, तो परिवार कार्ड बन गया तो उससे लाभ क्या हमारा होगा। मान लीजिए मुख्यमंत्री के द्वारा चलाई गई योजना है परिवार कार्ड, तो परिवार कार्ड बन गया तो उससे लाभ हमारा क्या होगा। पहली, पहला पॉइंट नौकरी। नौकरी का मतलब अगले तीन या पाँच वर्षों में, अगले तीन या पाँच वर्षों में, पा-, तीन या पाँच वर्षों में परिवार के एक सदस्य को, परिवार के, परिवार के एक सदस्य को क्या है, एक सदस्य को, एक सदस्य को नौकरी, नौकरी या रोजगार मुहैया कराया जाएगा, रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा, उपलब्ध कराया जाएगा। ये हो गया परिवार कार्ड से लाभ पहला। दूसरा, दूसरा जो परिवार कार्ड से लाभ होगा हमारा, अपना कागजात आप खुद से बनाएंगे। अभी आप देखते होंगे हमारा आय है, जाति है, निवास है, ये सब कार्ड बनाने के लिए या, अ, खतौनी की नकल है, इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए, अ, साइबर कैफे पर जाना पड़ता है, जनसेवा केंद्र पर जाना पड़ता है, या हम कह सकते हैं ब्लॉक पर जाना पड़ता है, या फिर तहसील पर जाना पड़ता है। लेकिन जब आपका परिवार कार्ड बन जाएगा, जब आपका परिवार कार्ड बन जाएगा तब क्या होगा, आप इसी से, आप इसी से आप अपनी आय, जाति, निवास या अपनी आप खतौनी, खतौनी की नकल, जो भी ये सब देखना चाहें तो इसी से मोबाइल से ही एक ऐप होगा और उस ऐप के माध्यम से आप बना सकते हैं। वो भी क्या, 10 से 15 रुपए खर्च करके, 10 से 15 रुपए खर्च करके आप ये सब चीज़ें वहाँ से बना सकते हैं, आपको मिलेंगी। तीसरा चीज़ जो इससे लाभ होगा, तीसरा लाभ क्या होगा, तो इसमें जो सरकारी सुविधाएं आपको आएंगी, सरकारी जो सुविधाएं जो सरकार के द्वारा स्कीम चलाई जाएगी उस पर उसकी सूचना आपको मिलती रहेगी, उसके द्वारा आपको उसकी सूचना मिलती रहेगी और कितने लोगों तक वह सूचना पहुंची इसकी भी आपको जानकारी होती रहेगी। तो इस, ये सब क्या है, परिवार कार्ड के लाभ हैं जो कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा चलाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि परिवार कार्ड के क्या है, उसके क्या लाभ हैं और उसके, अ, क्या फ़ायदे हैं। इसके अलावा हम ये भी जानें कि उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा जब वो बनेगा और हमारे परिवार के एक सदस्य को क्या है रोज़गार या नौकरी प्रदान की जाएगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपसे फिर एक बार कहते हैं कि ये सूचना ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक शेयर करिएगा। Thank you, thank you to watch the video.